अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत Amulya Ratan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाने का पर्व दीपावली संपूर्ण भारतवर्ष में प्रतिवर्ष कार्तिक मास की अमावस्या पर मनाया जाता है। इस दिन सभी लोग श्री महालक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, अपने घरों को दीपकों से प्रकाशित करते हैं, एक दूसरे के साथ उपहारों की लेन देन करते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, आतिशबाजी जलाते हैं। वास्तव में इन स्थूल रस्मों के पीछे अनेक आध्यात्मिक रहस्य समाये हैं। इन अलौकिक रहस्यों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो साहब, आज हम बात करेंगे 27 अक्टूबर 1981 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है दीपावली के शुभ अवसर पर avyakt bapdada के उच्चारे हुए महावाक्य। परमात्मा कहते हैं कि भक्त लोग जड़ चित्र और जड़ दीपकों के साथ दीपावली मनाएंगे और आप चैतन्य दीपक, सदा जगे हुए दीपक, दीपकों के मालिक से बालक बन मिलन मना रहे हो, अर्थात दीपावली मेला मना रहे हो। हर एक दीपक कितना सुंदर जगमगा रहा है। बाप दादा हर एक बच्चे के मस्तक में जगे हुए दीपक को ही देख रहे हैं। इतनी बड़ी दीपमाला कहाँ हो ही नहीं सकती। तो सब इस दीपमाला के आध्यात्मिक दृश्य को थोड़ा और स्पष्ट करें।
परमात्मा जो एक दीपक के तरह एक प्रकाशमय ज्योति स्वरूप है, जिसको हम कहते हैं दीपराज।
और वो जो दीपराज अपने बच्चों की महफिल में आते हैं तो आत्मा रूपी दीपकों को जगा हुआ देखते हैं। भ्रकुटी आसन पर जो दीपक आत्मा निवास करती है, वो आत्मा का रूप भी एक लाइट है, ज्योति है।
जी।
तो परमात्मा ये जब सभा देखते हैं तो वो देख रहे हैं कि सभी बच्चों के दीपक भ्रकुटी आसन पर चमक रहे हैं, जगमगा रहे हैं। और इसी की यादगार में दीपावली के दिन लोग जड़ चित्र भी बनाते हैं देवियों के, उनकी पूजा करते हैं, श्री लक्ष्मी की विशेष पूजा करते हैं, आह्वान करते हैं और साथ साथ दीपक जगाते हैं और माला के रूप में जगाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये आप चैतन्य दीपकों की यादगार, आत्मा रूपी दीपक की यादगार में वो दीपक जलाए जा रहे हैं, वो यादगार बनाई गई है।
जी। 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 परमात्मा कहते हैं कि बेहद बाप के बच्चे चार दीवारों की हद में कैसे समा सकते हैं। ऐसा भी समय आएगा जब बेहद के हॉल में यह चार तत्व चार दीवारों का काम करेंगे। कोई मौसम के नीचे ऊपर के कारण छत की व दीवारों की आवश्यकता ही नहीं होगी। कहाँ तक बड़े हॉल बनाएंगे? यह प्रकृति भविष्य की रिहर्सल आपको यहाँ ही अंत में दिखाएगी। चारों ओर कितनी भी किसी तत्व द्वारा हलचल हो, लेकिन जहाँ आप प्रकृति के मालिक होंगे वहाँ प्रकृति दासी बन सेवा करेगी। सिर्फ आप प्रकृति जीत बन जाओ। प्रकृति आप मालिकों का अब से आह्वान कर रही है।
परमात्मा एक दृश्य, अंतिम दृश्य इमर्ज करके बता रहे हैं कि जब ये परमात्मा का मिलन हुआ, ये जिस समय महावाक्य उच्चारण किए गए उस समय इतने बच्चे आ गए जो बैठने की जगह नहीं थी।
जी।
तो परमात्मा ने कहा देखो आज चार दीवारों के बीच में तो समा नहीं सकते, बच्चे तो बाबा के बहुत हैं, अथाह हैं। तो ऐसा समय आएगा जो ये चारों तत्व ही दीवार बन जाएंगे, माना वही सुरक्षा कवच जैसे बन जाएंगे, छत की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्रकृति के कारण आज कभी बरसात पड़ती है, कहीं तूफान आता है, तो उसके कारण ये दीवारें या छत बनाई जाती है। लेकिन कितना बड़ा हाल बनाएंगे, बाबा के तो बहुत बच्चे, हजारों बच्चे हैं, और अगर भगवान से मिलने के लिए आएंगे तो उनके लिए कोई ये हद की दीवारें नहीं चाहिए, प्रकृति ही हमें दीवार बना के दे देगी।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं ऐसा समय अंत समय में आएगा जो ये प्रकृति आपकी सहयोगी बन जाएगी। चारों तरफ भले हलचल हो, लेकिन आप प्रकृति जीत बन जाओ तो ये प्रकृति आपके लिए सेवक के रूप में साथ देगी, कभी नुकसान नहीं पहुंचाएगी।
जी।
आज तक भी ऐसे अनुभव हुए हैं जहाँ पर ये प्रकृति पति की प्रकृति जीत आत्माएं।
जी।
हमारी दादियाँ गई, भले वहाँ पर बरसात पड़ रही हो, तूफान आ रहा हो, कई प्रकार की हलचल हो प्रकृति के तत्वों की, लेकिन मैंने खुद अनुभव किया है, दादियाँ सिर्फ गाड़ी से पैर नीचे रखती हैं, पूरा बरसात शांत हो जाती है, प्रकृति जैसे एकदम शांत शीतल हो जाती है। तो ये प्रकृति जीत आत्माओं की निशानी है। तो परमात्मा कहते हैं जितना आप इस प्रकृति को, ये प्रकृति को जीतेंगे, माना कर्मेंद्रियों के पर जीत होगी, अपनी आदतों पर जीत होगी, उतना ये बाह्य प्रकृति आपकी सेवक बनेगी, आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो अंत समय जब बहुत भीड़ लगेगी तो भीड़ को कंट्रोल करने के लिए कोई हाल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब आत्माएं भाग के आएंगी परमात्मा से कुछ अंजलि लेने के लिए, दृष्टि लेने के लिए।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कहता उसके लिए कोई हाल की, कोई स्थान की ज़रूरत नहीं है। ये प्रकृति के चारों तत्व जैसे चारों तरफ से एक दीवार बन जाएंगे और उसके बीच में आप बच्चे परमात्मा से मिलन बनाएंगे।
इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि प्रकृति सहयोग की ही माला पहनाएगी। जहां आप प्रकृति जीत ब्राह्मणों का पांव होगा, स्थान होगा, वहां कोई भी नुकसान हो नहीं सकता। एक दो मकान के आगे नुकसान होगा, लेकिन आप सेफ होंगे। सामने दिखाई देगा यह हो रहा है, तूफान आ रहा है, धरनी हिल रही है, लेकिन वहाँ सूली होगी, यहाँ कांटा होगा, वहाँ चिल्लाना होगा, यहाँ अचल होंगे। सब आपके तरफ स्थूल सूक्ष्म सहारा लेने के लिए भागेंगे, आपका स्थान एसलम बन जाएगा।
कई बार ऐसे देखा है जहाँ जहाँ पर भी ऐसे कभी भूकंप आए हैं, बाढ़ आई है, तो जहाँ योग के प्रयोग चलते हैं, जहाँ पर पवित्र बहनें निवास करती हैं, जिनको हम सेवा केंद्र कहते हैं, चारों तरफ से जब भूकंप आया यहाँ कच्छ भुज की तरफ, मैं भी दो तीन दिन के बाद गया था उस स्थान पर, सारी बिल्डिंग्स जब चारों तरफ से पट गिरी हुई थी, लेकिन जहाँ पर बाबा का झंडा था, जहाँ पर क्लासरूम था, बाबा का रूम था, बिल्कुल ऐसे ही खड़ा था, दीवार में कोई क्रैक भी नहीं आई थी।
जी। जी। हम्म।
तो ऐसे कई स्थान थे जो सुरक्षित थे। बाद में सब पूरी बिल्डिंग को चेंज किया गया क्योंकि पूरा नया बसाया गया तो गिराना पड़ा, लेकिन भूकंप से वो नहीं गिरा।
हम्म।
ऐसे ही कई जगह पर बाढ़ आती है तो बाढ़ का पानी जहाँ पर हमारे योगी बच्चे, पवित्र बच्चे, प्रकृति जीत बच्चे रहते हैं, उनको नुकसान नहीं पहुंचाता, एक दो मकान के बाहर रुक जाता है। तो परमात्मा कहते हैं प्रकृति के तत्व मेरे प्रकृति जीत बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाते, ये आपके सेवक के आपकी मदद करते हैं, इसलिए इनकी सेवा जरूर करो।
हम्म। हम्म।
जब समय मिलता है तो इनको अपने शांति के पवित्र वाइब्रेशन दो, सुख के वाइब्रेशन दो, ताकि ये प्रकृति के तत्व जब अंत समय में उछलेंगे तो आप जहाँ पर होंगे वहाँ पर आपको नुकसान नहीं पहुँचाएंगे।
जी।
शरीर तो हर आत्मा को छोड़ना ही है, लेकिन प्रकृति के तत्वों के अधीन होकर के कोई शरीर छोड़े, भूकंप आ गया उसमें कोई ने शरीर छोड़ दिया, बाढ़ में बह गया, ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल।
आपने अगर प्रकृति के तत्वों की सेवा की है तो आप सेफ होंगे उस समय, और आपके लिए आपके स्थान दूसरों के लिए भी एसलम स्थान बन जाएंगे। वो लोग भी आपसे सहारा लेंगे,
हम्म। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि तब सबके मुख से अहो प्रभु आपकी लीला अपरंपार है, यह बोल निकलेंगे, धन्य हो धन्य हो, आप लोगों ने पाया, हमने नहीं जाना गवाया। यह आवाज़ चारों ओर से आएगा, फिर आप क्या करेंगे? विधाता के बच्चे विधाता और वरदाता बनेंगे।
क्योंकि ऐसे समय पर हम सबको उन्हें शांति सांत्वना देनी पड़ेगी। तड़पती हुई आत्माएं आएंगी, बहुत दुखी परेशान देखेंगी ये लोग सुरक्षित हैं, इनको कोई नुकसान नहीं हुआ, तो क्या करेंगे हम उस समय? खुशी में तो नहीं रहेंगे, लेकिन उन आत्माओं को सहारा देंगे, मदद देंगे।
जी।
वो धन्य धन्य प्रभु को कहेंगे, भगवान आपकी लीला अपरम अपार है, आप धन्य हैं, आप अपने बच्चों को आकर के संभाला, हमको हमारे साथ ऐसा हो रहा है।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है ऐसा समय जब आएगा आप बच्चे उनको शांति देंगे, शक्ति देंगे, सकाश देंगे, उनको सहारा बनेंगे उनके लिए। आप उनके लिए खुश नहीं होंगे, लेकिन उन पर रहम आएगा,
जी। परमात्मा कहते हैं कि जो अब से अंत तक व स्थापना के आदि से अब तक भी सहयोग भाव में रहे हैं, विरोध भाव में नहीं रहे हैं। मानना न मानना एक अलग बात है, लेकिन ईश्वरीय कार्य में व ईश्वरीय परिवार के प्रति विरोध भाव के बजाय सहयोग का भाव, कार्य अच्छा है व कार्यकर्ता अच्छे हैं, यही कार्य परिवर्तन कर सकते हैं, ऐसे भिन्न भिन्न सहयोगी भावनाएं वाले ऐसे आवश्यकता के समय इस भावना का फल नज़दीक नंबर में प्राप्त करेंगे, अर्थात एसलम के अधिकारी नंबर वन बनेंगे।
क्योंकि उनको सबसे पहले भगवान के घर में असलम मिलेगा, जो सदा इस भाव, इसी भाव से देखते रहे कि बहुत अच्छा कार्य इनका चल रहा है, ये विश्व परिवर्तन के लिए बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं।
जी।
भले वो खुद ज्ञान मार्ग में नहीं चल पाए, खुद धारणाएं नहीं कर पाए, लेकिन कभी भी कोई सहयोग की ज़रूरत पड़ी, कभी कोई भी बात आई तो वो सदा खड़े रहे कि हम आपके साथ हैं।
जी।
उन्होंने कभी विरोध नहीं किया। ऐसे कई ग्रुप्स हैं।
ज्ञान में नहीं चल पाते, लेकिन ज्ञान बड़ा अच्छा है, इन बहनों की जीवन बहुत अच्छी है, यहाँ बहुत अच्छी सेवाएं हो रही, ये भावना है उनकी, और सदा सहयोग देते हैं। तो परमात्मा कहते हैं जो ऐसा सहयोगी बन कर के परमात्मा के कार्य में रहे हैं, अंत समय में जब चारों तरफ हाहाकार होगा तो ऐसे आत्माओं को पहले नंबर में जैसे उनको एसलम मिलेगा, वो आकर के बाबा के घर में सहारा लेंगे।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि जो अभी भी कहते हैं देख लेंगे तुम्हारा क्या कार्य है, वह देख लेंगे आपको क्या मिला है, जब कुछ होगा तब देखेंगे। ऐसे समय के इंतज़ार करने वाले एसलम के इंतज़ाम के अधिकारी नहीं बन सकते। उस समय भी देखते ही रह जाएंगे, हमारी बारी कब आती है इस इंतज़ार में ही रहेंगे। और आप दूर में इंतज़ार करने वाली आत्माओं को भी मास्टर ज्ञान सूर्य बन शुभ भावना श्रेष्ठ बनने के कामना की किरणें चारों ओर की आत्माओं पर विश्व कल्याणकारी बन डालेंगे।
क्योंकि ऐसा समय भी आएगा, कुछ एक आत्माएं तो आ जाएंगी एसलम में, अंदर आ जाएंगी, सेफ्टी के स्थान पर पहुंच जाएंगी, और कुछ आत्माएं जो अभी तक कहती रही हैं देखेंगे क्या है इनका कार्य, तो जो ऐसे सिर्फ देखने के इंतज़ार में रहे हैं, अभी तक भी उनको निश्चय नहीं हुआ कि भगवान का कार्य है, अच्छा कार्य है, इसमें मुझे मदद करनी चाहिए, तो ऐसी आत्माएं भी अंत समय में जब एसलम लेने के आएंगी तो क्यों में होंगी, पीछे रह जाएंगी।
जी,
तो परमात्मा कहता आप बच्चे तो विश्व कल्याणकारी बच्चे हो, आप उनको भले एसलम नहीं दे पाएंगे, सहारा नहीं दे पाएंगे, लेकिन फिर भी रहम की दृष्टि डालेंगे, उनको सकाश देंगे, उनको शांति के वाइब्रेशन देंगे, क्योंकि आपके अंदर तो सबके प्रति विश्व की आत्माएं अपना परिवार है, तो सबके प्रति आपके अंदर रहम भाव होगा।
आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि फिर कितनी भी विरोधी आत्माएं हैं, अपने पश्चाताप की अग्नि में स्वयं को जलता हुआ बेचैन अनुभव करेंगी और आप शीतला देवियां बन रहम, दया, कृपा की शीतल छींटों से विरोधी आत्माओं को भी शीतल बनाएंगी, अर्थात सहारे के गले लगाएंगी। उस समय आपके भक्त बन ओ माँ ओ माँ पुकारते हुए विरोधी से बदल भक्त बन जाएंगे। यह है आपके लास्ट भक्त। तो विरोधी आत्माओं को भी अंत में भक्तपन की अंजलि जरूर देंगे।
क्योंकि ये समय ऐसा आएगा, अंतिम समय, जो जो इस समय बहुत विरोध कर रहे हैं, हर बात में विरोध करते हैं।
जी। जी।
कई परिवार जब ज्ञान में आते हैं तो एक आता है तो दूसरा बहुत उसका विरोध करता है। परिवार वालों का तो करता ही है, लेकिन संस्था का भी बहुत विरोध करता है। भगवान का इतना श्रेष्ठ कार्य, विश्व परिवर्तन का कार्य न पहचानने के कारण कोई अपने स्वार्थ के कारण, कोई एक किसी विकार की कामना पूरी होने न होने के कारण वो विरोध करता है।
जी।
तो ऐसी जो विरोधी आत्माएं हैं वो अंत समय में देखेंगे, अरे इनके पास तो भगवान का कार्य चला, ये तो भगवान के बच्चे हैं। तो वो जब पता चलेगा तो जैसे पश्चाताप की अग्नि में जलेंगे कि मैंने तो उनका इतना विरोध किया।
जी।
उस समय परमात्मा कह रहे हैं आप तो शीतला बन करके उनको शांति देंगी, उनको शीतलता देंगी। वो तो पश्चाताप में जलेंगे, आपके आगे आंख भी नहीं दिखा सकते। लेकिन जब आप ऐसी उनके प्रति शीतल रहम की भावना रखेंगी तो वो आत्माएं विरोधी से बदल करके भक्त बन जाएंगी कि हे माँ, ओ माँ, आपने मेरी रक्षा की, आपने मुझे माफ़ किया, ऐसे पुकारेंगे। तो जब ऐसी स्थिति अंत समय में आएगी तो वो अंतिम भक्त जो द्वापर के अंत में, कलयुग के अंत में बनेंगे आकर के, ऐसे भक्त भी अंतिम समय में तैयार हों।
परमात्मा कहते हैं कि जितना सेवा की सीट में नज़दीक हो उतना ही राज्य सिंहासन में भी नज़दीक है। यहाँ तपस्या और सेवा का आसन और वहाँ राज्य भाग्य का सिंहासन। तो जो सदा तपस्या और सेवा के आसन पर हैं वह सदा सिंहासनधारी हैं। जितना यहाँ सेवा के सदा सहयोगी उतना वहाँ राज्य के सदा साथी। जैसे यहाँ हर कर्म में बाप दादा की याद में साथी हैं, वैसे वहाँ हर कर्म में बचपन से लेकर राज्य करने के हर कर्म में साथी हैं। आयु में भी हम शरीक हैं, इसलिए पढ़ाई में, खेल में, सैर में, राज्य में, हर कर्म में हम शरीक साथी हैं।
संगम युग पर जो कुछ हमने पाठ बज-, बजाया है ब्रह्मा बाबा के साथ साथ, तो ब्रह्मा की आत्मा जब श्री कृष्ण के रूप में सतयुग में आएगी तो उसके साथी जो आएंगे, तो जो इस समय राज्य सेवा करने में और विशेष तपस्या करने में, तपस्या और सेवा ये दो ही इस समय के हमारे मूल कार्य हैं।
जी। जी।
जो इन दोनों कार्यों में ब्रह्मा बाबा के साथ साथ कर रहे हैं, मददगार बने हुए हैं, वही उनके साथ सतयुग जब प्रारंभ होगा तो श्री कृष्ण की आत्मा के साथ खेलेंगे, पढ़ेंगे, कार्य करेंगे। तो परमात्मा कहता है इस समय की प्रारब्ध है भविष्य, और इस समय जिन्होंने ये सिंहासन प्राप्त किया, तपस्या और सेवा के आसन पर रहे हैं, उनको भविष्य में श्री कृष्ण की आत्मा के साथ साथ सिंहासन मिलेगा।
जी। हम्म। परमात्मा कहते हैं कि अगर यहाँ कोई कोई कर्म में याद से साथी बनते हैं तो वहाँ भी सर्व कर्म में साथी नहीं बनेंगे। कोई कोई कर्म में साथ होंगे, कोई में अलग, कोई में नज़दीक होंगे, कोई में दूर। जैसे यहाँ अलौकिक जीवन में, आध्यात्मिक जीवन में, किशोर जीवन से लास्ट तक साथी रहे हो ना, बचपन के साथी और अंत तक के साथी, वैसे ही ब्रह्मा के रूप में जो आदि से अंत हर कर्म में, हर चरित्र में, हर सेवा के समय में साथी रहे हैं, वह भविष्य में भी साथी रहेंगे।
जो सदा के साथी होकर के रहते हैं, कभी भी कोई भी कार्य है वो हाजिर हैं, मदद कर रहे हैं और सदा परमात्मा की याद में रह रहे हैं। तो यही दो चीज़ें उनको भविष्य में प्राप्त होंगी।
जी।
जो नई दुनिया प्रारंभ होगी, श्री कृष्ण का पाठ शुरू होगा, तो उस सतयुगी दुनिया में जो साथ रहेंगे, हर समय हर कार्य में मदद करेंगे, श्री कृष्ण की आत्मा के साथ साथ खेलना, पढ़ना, बड़े होकर के राज्य संभालना, पूरी राज्य कारोबार देखना, उसमें वो सब साथी बन जाएंगे। तो ऐसी कुछ आत्माएं होती। पूरी राजधानी तो 9-10 लाख की शुरू होगी पहली, तो सारी आत्माएं तो साथ नहीं रह सकती ना।
जी।
तो रॉयल फैमिली की जो आत्माएं हैं, जो राज्य चलाने में मदद करेंगी, वो आत्माएं इस समय संगम पर इतना साथ रहेंगी।
हम्म।
तपस्या में, सेवा में, हर कार्य में, जहाँ भी जो कार्य है, जैसे ब्रह्मा की आत्मा के साथ साथ उनका पाठ चला, और वही फिर भविष्य के अंदर सदा साथ रहेंगे।
जी। परमात्मा टीचर्स के साथ बातचीत करते हैं और कहते हैं कि मनसा से भी जो संकल्प धारण करने चाहो उसमें भी सदा एवर रेडी हो। जो सोचो वह करो उसी समय, इसको कहा जाता है एवररेडी। मनसा से भी एवररेडी, संस्कार परिवर्तन में भी एवररेडी, रूहानी संबंध और संपर्क निभाने में भी एवररेडी, संस्कार मिटाने में व संस्कार मिलाने में टाइम लगता है, इसमें भी एवररेडी बनो।
क्योंकि इस समय हम जब समान बनते हैं, बाबा के समान बनते हैं, तो परमात्मा कह रहा है एवर रेडी आत्मा है, माना सोचा और किया, जो उनके संस्कार हैं उन संस्कारों को परिवर्तन करने में समय नहीं जाएगा।
जी। जी।
जैसे इशारा मिला, समझ आई, तुरंत चेंज कर लिया, एक सेकंड में रियलाइजेशन होते ही परिवर्तन कर लेना, इसको कहते हैं एवर रेडी।
हम्म। जी।
माना हमारे संकल्प में आया कि ये कर्म मुझे करना है, उसी समय कर लिया। संकल्प में आया नहीं करना है, छोड़ दिया।
हम्म।
तो इतनी जब अंदर की मन की स्थिति शक्तिशाली होगी, क्योंकि आजकल संकल्प जो चलते हैं उसके अंदर दुविधा रहती है, करूं या न करूं, राइट है या रॉन्ग है।
हम्म। जी।
परमात्मा कहता है इस दुविधा में रहने वाले एवर रेडी नहीं रह सकते।
जी।
लेकिन जिनकी लाइन बिल्कुल क्लीन है, संकल्प आया कर लिया, जो श्रेष्ठ कार्य है उसमें डिले नहीं करना, तो ऐसे एवर रेडी बच्चे जो इस समय बिल्कुल एवर रेडी रहते हैं, वही साथ साथ पार्ट बजाते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि लक्ष्मी के साथ गणेश की भी पूजा करते हैं।
गणेश बच्चा है ना, तो सिर्फ लक्ष्मी की पूजा नहीं, लेकिन आप सब गणेश अर्थात बुद्धिवान हो, तीनों कालों के नॉलेजफुल, इसको कहा जाता है गणेश अर्थात बुद्धिवान, समझदार।
क्योंकि गणेश को हमेशा विद्यापति के रूप में पूजा जाता है, विघ्न विनाशक के रूप में पूजा जाता है और उसको भी शिव बाबा का बच्चा ही है।
हम्म। जी। जी।
दिखाते हैं शिव बाबा के दो बच्चे, कार्तिक और गणेश।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं जो गणेश की पूजा हो रही है ये आप बच्चों की पूजा है, क्योंकि आप नॉलेजफुल हो, समझ से कोई कार्य कर रहे हो, विद्यापति हो, इस समय विघ्नों को हरने वाले हो, विघ्न विनाशक हो, इसलिए आप बच्चों की पूजा श्री लक्ष्मी के साथ साथ गणेश के रूप में होती है।
हम्म। जी। जी। वैसे परमात्मा कहते हैं कि लोगों के लिए नया वर्ष है और आप लोगों के लिए नवयुग है, और नवयुग में हर घड़ी उत्साह होने के कारण उत्सव है। हर घड़ी दिवाली है, हर घड़ी उत्सव है, क्योंकि उत्सव का अर्थ ही है उत्साह दिलाने वाला। तो हर घड़ी हर सेकंड उत्साह दिलाने वाला हो, इसलिए वह तो वर्ष वर्ष उत्सव मनाते हैं और आप हर घड़ी उत्सव मनाते हो। यह ब्राह्मण जीवन ही आपका उत्सव है।
क्योंकि दीपावली के तुरंत बाद कुछ जगह पर नया वर्ष मनाया जाता है, कहते हैं नए वर्ष की मुबारक, एक दूसरे को मुबारक देते हैं।
जी। जी।
तो परमात्मा हम सबको दोनों अर्थ बता रहे हैं कि एक तरफ उत्सव मनाते हैं और उत्सव में उत्साह आता है, उमंग उत्साह आता है। तो परमात्मा कह रहे हैं आपके लिए कोई एक दिन दो दिन उत्सव नहीं है, आपके लिए तो सदा ही उत्सव है संगम का, सदा उत्साह में रहते हो, तो हर दिन के लिए आपके लिए दिवाली है, हर दिन उत्साह है।
जी। हम्म।
तो इसलिए उत्सव की भी बधाई देता हूँ और साथ साथ परमात्मा ने हम सबको नए वर्ष के साथ नए युग की बधाई दी कि नया युग आने वाला है, उस नए युग में चलने के लिए नए संस्कार आप धारण कर रहे हो।
जी।
वो लोग तो नए नए वस्त्र पहनते हैं, आप नए संस्कार धारण करते हो।
जी।
तो नवीनता की, नए युग की भी बधाई परमात्मा हम बच्चों को दे रहे हैं, क्योंकि अभी दीपावली के बाद जैसे नया वर्ष शुरू होता है, ऐसे ही हम सबके नए संस्कार बन जाएं।
हम्म। जी।
दीपावली के दिन एक और भी कार्य करते हैं, विशेष करके व्यापारी लोग पूरे साल के चौपड़े को उस दिन क्लोज करते हैं और नया चौपड़ा शुरू करते हैं।
जी।
तो वो भी एक जैसे नई नया खाता शुरू होता है। तो परमात्मा कहता है पुराने जीवन के जो भी चौपड़े हैं, जो भी हिसाब किताब हैं, जो भी पुराने संस्कार हैं, उसको क्लोज करके नए संस्कार धारण करो, नया चौपड़ा शुरू करो, तो वो नई दुनिया के लिए आपको नए संस्कार मदद करेंगे।
जी।
तो परमात्मा हम सबको उस नए खाते को खुलू शुरू करने के लिए नया युग आ रहा है, इसलिए नए संस्कार धारण करने की मुबारक दे रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम सच्ची दिवाली और सदा काल की दिवाली मनाएं। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों, आज के एपिसोड में परमात्मा ने कहा कि अंत समय में प्रकृति का सहयोग प्राप्त करने के लिए हमें अभी से प्रकृति जीत बनने का अभ्यास करना है। परमात्मा ने कहा कि जो आत्माएं आदि से अब तक ईश्वरीय कार्य में सदा सहयोगी रही हैं, उन्हें ही आवश्यकता के समय एसलम का अधिकार प्राप्त होगा। परमात्मा ने कहा कि भविष्य राज्य सिंहासन का आधार है वर्तमान समय की तपस्या और सेवा। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। अहो प्रभु, आपकी लीला अपरंपार है, ये बोल कब निकलेंगे? अंत में जब वहां चिल्लाना होगा, यहाँ अचल होंगे। सब आपकी तरफ स्थूल व सूक्ष्म सहारा लेने के लिए भागेंगे। एसलम के अधिकारी कौन बनेंगे? जो ईश्वरीय परिवार के प्रति विरोध भाव की बजाय भिन्न भिन्न प्रकार के सहयोग की भावना रखते हैं। स्वयं के साथ साथ रूहानी संबंध व संपर्क निभाने में व संस्कार मिटाने और मिलाने में भी एवररेडी बनो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।